नमस्ते, आज हम अध्ययन करेंगे संघीय संसद की शक्तियाँ व कार्य। स्विट्जरलैंड के संविधान में लिखा है कि नागरिकों तथा कैंटनों के अधिकारों के अतिरिक्त संघ की सर्वोच्च शक्ति का उपभोग संघीय संसद करती है। स्विस संघीय संसद के दोनों सदनों की समान शक्तियाँ हैं। सभी शक्तियों का प्रयोग दोनों सदन समान रूप से करते हैं। स्विट्जरलैंड के संसद को निम्न कार्य या शक्तियाँ दी गई है। फर्स्ट, विधायनी शक्तियाँ। स्विस संघीय संसद का मूल कार्य कानून निर्माण है। संविधान द्वारा संघीय अधिकार क्षेत्र में रखे गए सभी विषयों पर इसे कानून बनाने की शक्ति प्राप्त है। संविधान के अनुच्छेद एक के अनुसार कानून निर्माण के अतिरिक्त इसे संघीय आधिकारिक आदेश जारी करने का अधिकार भी प्राप्त है। स्विस संघीय संसद की विधायी शक्तियों का उल्लेख अनुच्छेद एक में किया गया है। इसे निम्नलिखित विषयों पर विधि बनाने का अधिकार है। फर्स्ट, राजनीतिक अधिकारों के प्रयोग के संबंध में। सेकंड, संवैधानिक अधिकारों पर प्रतिबंध के संबंध में। थर्ड, व्यक्तियों के अधिकारों और दायित्वों के संबंध में। फोर्थ, करदाताओं के वर्ग के संबंध में तथा करों के उद्देश्य एवं निर्धारण के संबंध में। फिफ्थ, परिसंघ के दायित्व एवं सेवाओं के संबंध में। सिक्स, संघीय कानून को, कानूनों को लागू करने और क्रियान्वित करने के प्रसंग में कैंटनों के दायित्व के निर्धारण हेतु। सेवंत, संघीय सत्ता प्राधिकरण के गठन और प्रक्रिया के संबंध में। अत्यावश्यक व्यवस्थापन की भी व्यवस्था की हुई है और अत्यावश्यक व्यवस्थापन के लिए संविधान के अनुच्छेद एक सौ पैंसठ के तहत अत्यावश्यक व्यवस्थापन के प्रावधान के तहत संघीय संसद को एक वर्ष के लिए तत्काल ही कानून बनाने और लागू करने की शक्ति प्राप्त है। सेकंड है, वो है कार्यपालिका शक्तियाँ। संघीय संसद के अधिशासनिक कार्य भी महत्वपूर्ण हैं। फर्स्ट, संघीय संसद संघीय सरकार के सदस्य, अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष, चांसलर, प्रधान सेनापति का चुनाव करती है। सेकंड, यह संघीय सेना पर नियंत्रण रखती है। थर्ड, यह संघीय प्रशासन पर सामान्य निगरानी रखती है। फोर्थ, यह संघीय विभागों के सदस्यों, संघीय दूतावास के सदस्यों के वेतन तथा भत्ते निर्धारित करती है।
फिफ्थ, यह युद्ध की घोषणा तथा शांति की स्थापना कर सकती है। फोर्थ, सिक्स, दूसरे देशों के साथ की गई संधियों पर संघीय संसद का अनुमोदन आवश्यक है। सेवंथ, कैंटन जो संधियाँ विदेशों से करते हैं, उनके बारे में संघीय संसद का अनुमोदन आवश्यक है। एट्थ, कैंटन जो संधियाँ आपस में करते हैं, उनके बारे में संघीय संसद का अनुमोदन आवश्यक है। नाइन्थ, संघीय संसद के सदस्य संघीय सरकार के सदस्यों से प्रशासन तथा नीति के बारे में कोई भी प्रश्न पूछ सकते हैं, जिनका उत्तर देना पड़ता है। अब हम देखेंगे उसका तीसरा महत्वपूर्ण कार्य, वित्तीय शक्तियाँ। संघीय संसद को पर्याप्त वित्तीय शक्तियाँ भी प्राप्त है। आय व्यय का वार्षिक बजट संघीय सरकार द्वारा तैयार किया जाता है, उसे संघीय संसद के सम्मुख प्रस्तुत किया जाता है, परंतु कोई भी बजट तब तक क्रियान्वित नहीं हो सकता जब तक संसद के दोनों सदन उसे पारित न कर दे। इस प्रकार देश के आय व्यय पर संघीय संसद का पर्याप्त नियंत्रण है। संसद को अधिकार है कि वह विभिन्न पदाधिकारियों का वेतनमान निश्चित करे, राष्ट्रीय विकास के लिए विभिन्न मदों पर धन व्यय करने के लिए विशेष अनुदान दे, प्रशासन पर होने वाले व्यय पर निगरानी रखे, संघीय संसदीय संघीय सरकार को ऋण लेने का अधिकार प्रदान करने के लिए आज्ञप्ति करती है। फोर्थ, इसकी जो महत्वपूर्ण शक्ति है वह है न्यायिक शक्तियाँ। संसद को प्रमुख न्यायिक शक्तियाँ इस प्रकार दी गई है। फर्स्ट, यह न्याय प्रशासन का निरीक्षण करती है। सेकंड, यह विद्रोहियों को आम माफी प्रदान करती है। थर्ड, यह जनता की याचिकाओं पर निर्णय देती है। फोर्थ, यह संघीय सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का चुनाव करती है। और फिफ्थ, यदि विभिन्न संघीय प्राधिकारियों के बीच क्षेत्राधिकार के प्रश्न को लेकर कोई मतभेद उठ खड़े हों तो इसका निर्माण भी संघीय संसद ही करती है। फिफ्थ है, वो है संविधान में संशोधन। स्विस संविधान में संशोधन तभी किया जा सकता है जबकि इस हेतु संघीय संसद के दोनों सदन एक प्रस्ताव पास करे और उसका अनुसमर्थन मतदाताओं और कैंटनों के बहुमत से हो। इस तरह से हम देखते हैं कि स्विस विधानमंडल की जो प्रमुख विशेषता है वह है इसके दोनों सदनों की शक्तियाँ समान हैं। यहाँ तक कि वित्तीय क्षेत्र में भी दोनों समान शक्तियों का प्रयोग करते हैं। स्विस विधायिका के लिए यह गौरव की बात है कि समान शक्तियों के उपरांत भी दोनों सदनों के संबंध अत्यंत मधुर है।
यदि किस, किसी प्रस्ताव के ऊपर दोनों सदनों में मतभेद होता है तो दोनों सदन संयुक्त सम्मेलन समिति स्थापित करते हैं और यह सम्मेलन समिति पारस्परिक विचार विनिमय द्वारा समझौता कराने का प्रयत्न करती है। इस तरह से हम देखते हैं स्विट्जरलैंड की जो संसद है वो विश्व में महत्वपूर्ण संसद मानी जाती है। धन्यवाद।